घाटे से मुनाफे में आई टाटा की ये कंपनी अब हिस्सेदारी बेचने की कर रही तैयारी, जाने प्लान tata motors. tata motors देश में अपने इलेक्ट्रिक वाहन कारोबार को मजबूत करने के लिए एक बिलियन डॉलर जुटाने की योजना बना रही है। इसके लिए कंपनी लगभग 10.5 बिलियन डॉलर के मूल्यांकन पर हिस्सेदारी की बिक्री कर सकती है। tata motors ने इस संबंध में सॉवरेन वेल्थ फंड और निजी इक्विटी निवेशकों से बात शुरू कर दी है। कंपनी की योजना क्या है? इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक सॉवरेन वेल्थ फंड और निवेशकों में संयुक्त अरब अमीरात स्थित अबूधाबी निवेश प्राधिकरण एडीआईए, मुबाडाला निवेश कंपनी, सऊदी अरब मुख्यालय सार्वजनिक निवेश कोष, सिंगापुर की टेमासेक होल्डिंग्स केकेआर और जनरल अटलांटिक शामिल हैं। 2021 में tata motors ने टीपीजी और Abu Dhabi state holding company ADQ से अपनी एव यूनिट के लिए एक बिलियन डॉलर जुटाए थे। 9 बिलियन डॉलर के वैल्यूएशन पर कंपनी ने ये रकम जुटाई थी। बता दें कि tata motors अगले पाँच साल में अपने इलेक्ट्रिक वाहन कारोबार में दो बिलियन डॉलर से अधिक का निवेश करने की योजना पर काम कर रही है। क्या है तिमाही के नतीजे? दिसंबर तिमाही में tata motors ने 3043 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हासिल किया है। सात तिमाही यानी 21 महीने के बाद पहली बार कंपनी को मुनाफा हुआ है। तिमाही के दौरान कंपनी की कुल आय भी बढ़कर अट्ठासी हजार चार सौ नवासी करोड़ रुपए हो गई। पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में यह बहत्तर हजार दो सौ उनतीस करोड़ रुपए रही थी। बता दें कि गुरुवार को tata motors के शेयर में तेजी है। इस दौरान कंपनी का शेयर शून्य दशमलव छह तीन परसेंट की तेजी के साथ चार सौ चौंतीस रुपये के स्तर पर पहुंच गया।